हाई नमस्कार आज का विशे कुछ खास करके युवा वर्क से जुड़ा हुआ है आज का युवा जिस प्रशन से हमेशा परेशान रहता है इस प्रकार का विशे में लेकर आया हूँ दोस्तों क्योंकि काभी लोगों ने ही मुझे पूछा है कि सर इस बारे में कुछ दोस्तों एक ऐसा विशे है जो एक मजबूरी भी है और जरूरत भी है शायद आपको लगता होगे कि कौन सा विशे के आपने सब देखा होगा इस पर तो ये विशे जो है आप सब को पता है कि कौन सा विशे के मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों फिर एक शायर की बात से मैं अपने बाद शुरू करूँगा, कि कितने मजबूर रहे तकदीर के हाथो, कितने मजबूर रहे तकदीर के हाथो, न उसको पाने की अुछाद, न उसको खोने का असला। बहुत सारे लोगों में ये प्रश्ण होता है दोस्तों जीवन में एक बहुत बड़ा प्रश्ण है शादी शादी क्या है? मैरेज, शादी दोस्तों जन्म और मुरुद्धिव ये व्यक्ति के हाथ के बस की बात नहीं है आपको कहा जन्म लेना है वो आपके बस की बात नहीं है आपको किसी गरिपके गर जन्म लेना है या किसी बड़े परिवार में जन्म लेना है या आपके बस की बात नहीं है मृत्य सनातन सत्य पर कब मरना है वो आपके बस की बात नहीं है वो जब भी आएगी तब आको पूछने वाली नहीं है मृत्यूग कि मैं आ रही हूँ, मैं तुझे लेने इस टाइम को आओंगे, इस तारिक को आओंगे, तुम तैयार रहना, नहीं, कुछ भी नहीं, पुरी जिन्दगी दोड़ धाम करके, कुछ भी किया, बहुत कुछ काले कर्म किये, बहुत क अंसत्य है, शादी, ये दो जो है, वो आपके बस की बात नहीं है, कि शादी जो है, आपके बस की बात, मैं ही समझता हूँ, कि पचास साथ प्रतिशत है, आपको लगता होगे, कि क्यों पचास ये साथ प्रतिशत की बात कर रहे है, क्योंकि मैं ही समझता हूँ, कि आज की वर्ग में जिस प्रकार समय बदलता है, इस प्रकार से शादी जो है उसकी माइने भी बदल रहे हैं, शादी पहले क्या होता था कि केवल दो लोगों का मिलन नहीं होता था, शादी दो परिवारों का मिलन होता है, दो समाज का मिलन होता है और काफे रिलेशन का मिलन होता था, आज के योग में शादी क्या है तो जिस प्रकार से भारत में सामाजिक बंदन है जिस प्रकार से शादी जो है वो आप अपने समाज में कर सकते है अपनी जाती में कर सकते है यह सामाजिक नियम है काफी लोग है जो इस समय के साथ बदलते जा रहे है और जो उनको जहाँ पर पसंद हो वहाँ पर कर सकते हैं तो यह सारी बात है किन्तु सबसे पहले बात जिस प्रकार से मुझे बार बार पुछा गया कि यह शादी किस उम्र में करनी चाहिए मैंने का आप ही युवाओं को सुना है जब भी बात आती है शादी की तो वो कहते है कि मुझे शादी नहीं करनी है मैं पूछता हूँ क्यों उत्तर नहीं होता है उनके पास पास नहीं करनी है तो यह बहुत बड़ा पूछत अकेला पन हताशा यह आज के युग की एक सबसे बड़ी कमजोरी है वेक्टी बीतर से हताशा बहार पब्लिक में बैठा हुआ है दोस्तों के साथ रहता है फिर भी वो बीतर से हताशा और बीतरी जो हताशा है वो अनेक प्रशनों के कारण पैदा हुई है दोस्तों क्योंकि जब उसकी जरुरते पूरी नहीं होती है वो जो चाहता है वो नहीं मिलता है तब हताशा होती है और ऐसी हताशा भरी स्थिती में वो हताशा भरी स्थिती भी तब आती है जब शादी की उम्र आती है जैसे कि 18 से 25 साल की जो उम्र है उसमें आदमी सबसे ज़्यादा हताश होता मजबूर होता इसके पहले कि जो टीनेज की उम्र है उसमें वो हताश होता है कि तो इतना हताश नहीं होता है यहाँ पर जिम्मेदारी भरी हताशा होती यहाँ प आपर हताशा जो है अकिलापन जो है वो कुछ और प्रश्णों को लेकर है किन्तु 18 से 25 या 30 साल के बीच का जो फासला है इसमें जो हताशा होती है इसमें जो अकिलापन होता है वो कौन सा है वो जिम्मेदारी पर उसके उपर जिम्मेदारियों का बोज आ रहा है और वो जिम और शादी गरने का प्रस्ता उसके सामने बार बार रखा जाता है तब क्या होता है उसकी सिती वो कोई नहीं समझ सकता है उसके सिवा कोई नहीं समझ सकता है गायल की गायल जाने क्या जाने जी निक पर जो गायल होता है उसकी घट जानता है तो उसके उपर क्या बीट रहे है गर्मे से दबाव है किसी बलड़की होती है उसको पर दबाव होता है कि शादी कर ले का भी वो समझ रही है कि मैं अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हू या मुझे नौकरी करनी है, मुझे आगे पढ़ाई कर रहे हूं, पढ़ना चाहती हूं, तो गरमे से मत पढ़ी होती है, कि उसको शादी कर लेनी पढ़ती है, तो कभी कबार क्या होता है कि केरियर दाउपल लगाया जाता है, किन्तु दूसरी बाद ये भी बताओ कि काफी ल गिरिदो, कीस उम्र में, तो मैं यह समझता हूं कि जैसे कि हमारे यहाँपा लटकी योग की उम्र 18 परस होनी चाहिए सादी के लिए, तो मैं समझता हूं कि आज की योग में अगर ज़्यादा खीच ले, तो 18 से 25 साल के बीच में आपको शादी कर लेँचे है, लडकीivalे ल ये देख रहा हूँ कि सभी समाज में ये परिस्तितिया है कि लड़कियों के लिए लड़का ऐसा ढूंडा जाता है जिसके गर में अच्छी प्रॉपर्टी हो फिर गाडिया हो शहर में रहता हो नौकरी करता हो ये सारी बाते माबाप जो है अपने बच्चों की खुशी चाह पड़ेगी क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जिस प्रकास रजणी शोषो को मैंने पढ़ा था उसमें बताया गया कि काफी जो एरेंज मेरेज होती है वो केवल जिम्मेदारिया निभाने के लिए की जा रही है और आज की यूग में जो लव मेरेज होती है वो भी जब जिम समझ्चा बढ़ती जा रही है या जिम्मेदारी आने के बाद जरूरती पूरी नहीं होती है तब उसमें भी डिवास की समझ्चा बहुत बढ़ती जा रही है तो लड़कों के बहुत ज्यादा जिम्मेदारी होती है उसको गर्मा पैसे लाकर जैसे हमारी सामाजिक व्यवस पैसे कमाने का कोई जरिया नड ढूंड ले, इससे पेले शाती न करे तो अच्छा है, इसके बाद सारी समझ चाहिते दा होती है, जैसे मानली जी कि आपकी मंगनी होगे या शाती होगे, इसके बाद सारे खर्चे शुरू हो जाएंगे, पत्नी चाहेगी कि मुझे ये फिर बच्चे होंगे, बच्चे कुछ मांगे, अगर आपको कुछ नहीं कर रहे हुए उस समय, अगर आपको बार बार अपने बापाप के सामने हाथ फ्यलाना पड़ता है, ये सबसे बड़ी मजबूरी की स्थिती है, इससे ज़्यादा मजबूर मैं किसी को नहीं मानता भुखा आदमी कहीं पर भीख मांगे खा लेता है, किन्तु ऐसी जरुवते पूरी करने के लिए जो चाहिए, वो आदमी अपनों के सामने भी हाथ फ्यलाने में सर्म मैसुस करेगा, और जब बड़े उम्र तो कहेंगे कि वह इतना बड़ा हो गया है, तो पैसे कमाने ही रह करें, ऐसा मैं नहीं कह रहा है कि नौकरी ही करें, बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, तो अगर आपका गर्मे खेत हैं तो उसमें काम कर सकते हैं, यानि कि आप ठी मत बैठे रहें और प्री किवल बाइक से 50 का पैट्रोल निकाल के कही गुम अगर नौकरी लग जाती है, अगर आपके पास अच्छी खासी व्यवस्ता है पैसो की या आपके अपने पैरों पर खड़े हैं तो किसी भी उम्र में कर सकते हैं, यानि कि आप 21 के बाद कभी भी शादी कर सकते हैं लड़कों के लिए, किन्तु अगर आपकी बढ़ाई जा नहीं करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है और आपको पता है कि आप जब किसी बड़े पत पर पहुंच जाते हैं, जो आप ले ले लेते हैं तो आपको पता है कि आपको अच्छा रिष्पा भी मिल सकता है, तो दोस्तों सबसे पहले अपनी लाइव को सेट कीजिये, अपनी जिम्यदारियों को समझे, चो मावाब आपको 25-30 साल तक पढ़ा रहे हैं या आपको अपकी जरुरते पूरी कर रहे हैं, उनकी जरुरते पूरा करना भी आपकी जिम्यदारी है, तो दोस्तों ऐसी स्थिती में ये बहुत बड़ी स्थिती है, इसमें आपको क्या करना जाएं तो आपको खुद को भी समझना पड़ेगा, डिसिजन अपने आपको भी लेना पड़ेगा, फिर घर की जो परिस्थितिया है, उसको भी आपको समझना पड़े ऐसा मत कहिएगा, कि भी 30 साल तक समय का आए, तो आँ 30 साल तक नहीं शादी करेंगे, घर की स्थिती है, उसको भी आपको ध्यान में रखना पड़ता है, तो दोस्तों, शादी जो है, वो कोई खेल बेल तो है नहीं, कि एक बार कर ले फिर अगर अच्छा नहीं लगता है, तो खेल को छोड़ दे, आज की यूवर्ग में ऐसे ही बहुत सारी बाते है, जो हो रही है, कि मैं यह समझता कि यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम नव क्रियेट हो, इसलिए शादी इस उम्रह में होनी चाहिए, कि जब आपकी ज़रूदे पूरे करने के लिए आपके पास उपलब्दा हो, आपके पास आप अपने पैरोबर खड़े हो, तब जाहिए करने चाहिए, मैंने खुदने 28 सा के बाद शादी की, क्योंकि मेरा गोल था कि मुझे प्रॉफिसर बनना है, तो उसके बाद मैंने शादी की, इसके पहले मैं तेसिलदार भी बन गया था, पिर टीचर भी बन गया था, कापी जोब मैंने रिजैंग की है, फिर भी मेरा जो गोल है, इसके बाद ही मैंने शाद बड़ी बात है कुछ पाने के लिए कुछ होना पड़ता है मैंने सबसे पहले ही कहा कि कोई बात होती है आपको अच्छा लगता है कोई वेक्ती किन्तों आपके पास ऐसे सूविदा नहीं है आप जोब नहीं कर रहे है तो मैं यह समझता हूँ कि वो रिष्टा बहुत टिकने वाला नहीं होता है तो इसलिए आप सारी प्लस्षित्य गुस्षम समझना वास्तेविक्ता हों को कभी नज़र अंदाज मत किजिए कल्भना दूसरी भात है सपने देखना दूसरी मात है और वास्तविक्ता दूसरी भात है अवर तो के बयात सारे लोग वाकिफ है दोस्तों उसमें बताने के जुरुद नहीं है तो इस सारे बाते जो है मैं आपको बता रहा था कि साधी जो है वो आपको कि मैंने जो बता है उसी उमर में करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास अपने प्यारों पर किसी भी चीज़ आप कोई भी काम कर लिजे कोई भी काम आप ढूंट लिजे कि जिसमें से कंटीनू इंकम आ रही हो कोई बिद्नेश छोटा सा बिद्नेश हो कोई भी बात हो कोई भी काम हो कोई भी काम छोटा नहीं होता है और लड़कियों को भी मैं ये कहता हूँ कि कोई भी काम चोटा नहीं होता है खेत का हो या जो भी हो कि आप काम कर सकते हैं कर्म प्रदान है तो दोस्तों इस प्रकार से आप सबी मेरे साथ जुड़े और मेरी जो बाते अच्छी लगे जो समझता हूँ आपको कह रहा हूँ अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो अगर आपको कोई सुझा आप चाहिए तो कोमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद